Everyone, good morning, कैसे हो आप सभी? Welcome back to my new blog. और अभी सुबह के मात्र हो रहे हैं पाँच बज के पैंतीस मिनट और हम लोग उठ गए हैं। हम फूल तोड़ के ला दिए, पवन जी गए हैं दूध लाने, क्योंकि पवन जी को डेली स्कूल जाना रहता है और आज है मंडे। तो कैसे हो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं। अभी भी मेरे आंखों में नींद है हल्का, बट मुझे नींद आ रहा है, बट सोऊंगी नहीं। अभी धूप निकल गया है, पाँच पैंतीस चालीस पे धूप निकल गया है और मुँह भी नहीं धुली हूँ अभी। और, और दादी बाबा आई थिंक कि बीस दिनों के बाद वापस नेपाल से आ रहे हैं इंडिया। तो अभी वो लोग आ रहे हैं, पंद्रह बीस मिनट में आई थिंक घर आ जाएंगे, क्योंकि जहाँ पे उतर के घर के लिए आना था वहाँ पे उतर गए हैं, ऑटो उन्होंने बुक कर लिया है। तो अभी वो लोग आ रहे हैं। तो चलिए ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं, जो भी होते हैं इस वीडियो में शेयर करते हैं आप लोग के साथ। और वीडियो को आ, आगे आ, फुल देखना आप लोग, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।
यहाँ पे काफ़ी वेट के बाद आधे घंटे पैंतालीस मिनट इंतज़ार करने के बाद फाइनली दादी बाबा आ गए थे लोग। और यहाँ पे मतलब बाबा पैसे दे रहे थे ऑटो वाले को, क्योंकि ऑटो बुक करके आए थे लोग। और यहाँ दादी से मैं बैग मांग रही थी तो बोल रही थी बहुत हल्का है, कुछ है नहीं इसमें, तो मैं लेके चल रही हूँ। यहाँ पे मैं बैग ले ली थी और फाइनली दादी आ गई थी घर पे। तो हमारे वहाँ जब भी कोई बाहर से आता है ना, जैसे कुछ दिनों का टूर करके या फिर ससुराल से मायके, मायके से ससुराल जाता है, तो यहाँ पे जो देवकुर होता है, देवस्थान घर में सबसे पहला चौखट वहाँ पे प्रणाम करता है। उसके बाद से मम्मी पानी लेके आ गई थी परात में। ये हमारे वहाँ जैसे तीर्थ से अगर कोई बुजुर्ग आते हैं लोग, जैसे सास ससुर हो गए, मम्मी पापा हो गए, तो बच्चे जो होते हैं मम्मी पापा के या फिर बहुएँ जो होती हैं सास ससुर के पैर दबाती हैं। ये मैंने देखा है मम्मी को करते हुए बहुत टाइम, जब भी दादी बाबा कहीं जाते थे लोग, आने के टाइम पे ऐसे किया जाता था। तो वही दादी हम लोगों से बात कर रही थी, बता रही थी रास्ते का, बस का, क्या क्या कैसे कैसे हम लोग आए, कहाँ कहाँ से। और यहाँ पे मम्मी पानी लेके दादी का पैर दबा रही हैं धुल के पूरा। तो ये अच्छा रहता है, थोड़ा सा हम लोग को भी सीखने को मिलता है, ताकि हम लोग भी जब ससुराल जाए ना तो ये सब सीखे रहेंगे तभी तो काम आएगा। यही सब तो लड़कियाँ सीखती हैं, आजकल की तो लड़कियाँ इतना नहीं सीखती हैं जितना कि मैंने देखा है और जितना मैं देख रही हूँ। बट चीज़ों को सीखना चाहिए, भले हम वो करें ना आगे चल के, लेकिन जब देखे रहेंगे, सीखे रहेंगे, हमारे संस्कार हैं, तभी आगे चल के होता है ना, कहते हैं कि मेरी मम्मी ऐसे करती थी तो मैं कर रही हूँ, मैंने मम्मी से सीखा है। ये सब चीज़ें मम्मी से देख देख के हम लोग सीखते हैं। फिर यहाँ दादी हम काफ़ी टाइम बात किए सब लोगों, मैंने चाय बनाया, चाय बना के दिया, लाल चाय फिर दूध वाला चाय, तो सब कोई चाय वाय पिया। फिर उसके बाद काफ़ी टाइम तक बात ही हुआ। और सुबह में लाइट रहता नहीं है, साढ़े सात बजे आता है, तो छः बजे के नियर अबाउट ये लोग आ गए थे। तो छः से सात, साढ़े सात बजे तक हम लोगों ने बातें की। फिर दादी ने पैर दबवा लिया, फिर बाबा का पैर वो धुल रही थी मम्मी और दबा रही थी, तो यहाँ बाबा का पैर दबा रही हैं माता जी। और उसके बाद से फिर जाके हम लोग जो सामान लेके आए हैं उसको खोला जाएगा और देखा जाएगा क्या क्या आया हुआ है। तो यहाँ पे दादी लेके आई थी Gold Gold की jewellery, बहुत ही प्रीटी, बहुत ही इसका डिज़ाइन मुझे बहुत ही पसंद लगा। तो ये चोकर वाला सेट था एंड ये अलग से मंगलसूत्र था। तो मंगलसूत्र जो है ना ये अलग से है और ये चोकर अलग से था। मैंने एक साथ पहना क्योंकि एक साथ ही ये चीज़ें अच्छी लगती है। और यहाँ पे नेपाली पर्स है, तीन लेके आई थी, एक मेरे लिए, एक छोटी के लिए और एक बड़ी वाली बुआ के लिए। और वहाँ पे सारा माला जिसको लहरिया बोलते हैं, ये सारा वहाँ का बहुत ही प्रसिद्ध है। ये वहाँ का ट्रेडिशनल jewellery है, जैसे लोग पहनते हैं ना ऑथेंटिक, वही jewellery है। यहाँ पे मोतियों का बहुत ही प्रचलन है। जो लोग नेपाल से होंगे या फिर नेपाल से मेरी वीडियो देखते हैं तो उनको पता होगा ये मोतियों का माला वहाँ पे अलग अलग डिज़ाइन के बहुत ही लोग पहनते हैं। और इससे हैवी हैवी पहनते हैं लोग, एक एक मुट्ठा भर के ऐसे मोतियों का वो रहता है लरी जो माला पहना जाता है। इसको नेपाली भाषा में I think कि लहरिया बोलते हैं, जैसा कि मैंने नेट पे देखा हुआ है बहुत टाइम, मतलब ऐसे jewellery मैंने सर्च किया है तो लहरिया ही लिख के आता है। अलग अलग डिज़ाइन के बहुत सारे लेके आए थे। और जो वहाँ पे पशुपतिनाथ मंदिर है ना, उस टेंपल का जो गुंबज है कुछ इस तरीके से है। तो वहीं से पशुपतिनाथ जी से ये दादी दो लेके आई थी। ये इसको क्या बोलते हैं, याद नहीं आ रहा क्या बोलते हैं, लेकिन इसको मतलब सौ पीस में टांग दिया जाता है। जो घंटियाँ बजती हैं हवा के झोंके से ना, ये बहुत ही पॉजिटिव वाइब देती हैं। उसके बाद से सामान हम लोगों ने देखा, पवन जी तैयार हो गए थे स्कूल जाने के लिए। फिर एक कद्दू जो हमने लगाया था ना वो निकला हुआ था, तो मम्मी ने बोला फोड़ दे। और अक्सर हमारे वहाँ ना लड़कियाँ कद्दू नहीं फोड़ती हैं। आप लोग के भी वहाँ ऐसा होता है क्या, मुझे बताइएगा कमेंट करके। लड़कियाँ हमारे वहाँ कभी कद्दू नहीं फोड़ती हैं, लड़के ही फोड़ते हैं, या फिर पापा बाबा भाई कोई ऐसा जो रहता है लड़का। चाहे किसी को अगर घर में लड़के नहीं हैं, कहीं कोई गया हुआ है, तो फिर हम अगल बगल के अंकल लोग को बुला के कद्दू फोड़वा लेते हैं। तो हमारे वहाँ तो हमेशा से मैंने यही देखा, आप लोग के वहाँ ऐसे ही होता है क्या? उसके बाद से मैंने नहा लिया था, कद्दू की सब्ज़ी कट करी थी, दाल तो दाल यहाँ चढ़ाने आ गई थी। और मेरा ट्राईपॉड ना ख़राब हो गया, मेरे पास अभी थोड़े पैसे की तंगी है तो मैंने ट्राईपॉड नहीं ले पा रही, इसीलिए मेरी कंटिन्यू वीडियो भी नहीं आ पा रही है। एक तो गर्मी से हालत ख़राब, मुझे इतना प्रॉब्लम हो गया था कि मैं एक मतलब मेरा इतना गंदा वाला कंडीशन ख़राब हुआ था ये एलर्जी से आ, कि गर्मी से पूरे बॉडी पे छाले छाले हो गए थे और कई कई रात तो मैं सो नहीं पाई, इतनी खुजली, इचिंग और पूरा रेडनेस हो जाता, रैशेज़ हो जाते थे बॉडी पे। तो इसके नाते थोड़ा सा खुद को रिलैक्स दे रही हूँ, बट वीडियो लाने की कोशिश कर रही हूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वीडियोस। तो I think अब हफ्ते में तीन चार वीडियो डालूँगी, कोशिश है इतनी। और बारिश बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, क्या आप लोग की तरफ बारिश हो रहा है कि नहीं, मुझे ये भी कमेंट करके बताइएगा। बहुत सारी बातें हैं मन में जो आप लोगों से करनी है, वीडियोस नहीं ले के आ पा रही हूँ तो बातें नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन बहुत सारी ऐसे मेरे मन में बातें हैं जो आप लोगों से बहुत जल्दी अलग अलग वीडियोज़ में शेयर करूँगी। तो दाल यहाँ पे चढ़ा दी थी, दाल इधर मैंने सेट कर दिया था और इंडक्शन पे मैंने रख दिया था। Then इसके बाद मैं सब्ज़ी छौंक लूँगी। सब्ज़ी छौंकने के पहले दाल चढ़ा दिया ना, उसके बाद मैं आ गई थी यहाँ। बाबा लेके आए थे कुछ फ़ोटोज़ जो वहाँ पे टेंपल है, उस चीज़ को यहाँ पे दर्शाया गया है फ़ोटो में, तो मैं दिखा रही हूँ। ये है पशुपतिनाथ का मेन मंदिर, जो कि इतने कस्बे के बीच में है। हमको लगा था ना पूरा ग्राउंड में होगा, खुले ग्राउंड में होगा, बट नहीं, यहाँ पे बहुत ही कस्बा टाइप का है। और ये मेन गेट था, फिर अंदर ये टेंपल था। एंड बहुत सारे यहाँ पे टेंपल हैं जिस पे यहाँ नाम लिखा हुआ है लुम्बिनी करके। अभी एडिटिंग के टाइम में थोड़ी वीडियोस छोटी दिख रही है तो मैं नाम क्लियर नहीं कर पा रही हूँ, बट आप लोग जब वीडियो देखोगे तो इसमें नाम एकदम से क्लियर है, आप लोग पढ़ लेना कौन कौन सा स्थान है। और यहाँ पे बहुत सारे मंदिर, बहुत प्यारे प्यारे मंदिर और सारे मंदिर के गुंबद ना समथिंग एक ही तरह के थे। और ये जो शंकर जी का बाबा दिखा रहे बहुत ही ऊँचे हैं। एक तरकुल ताड़ के पेड़ के इतने लंबे हैं, पता नहीं क्या नाम बताया बाबा ने, इस टेंपल पे लिखा हुआ था। बट यहाँ पे ना बौद्ध धर्म के भी बहुत सारे मंदिर हैं जिस पे यहाँ नाम मेंशन था ना, तो मैंने पढ़ा तो मुझे लगा कि बौद्ध धर्म के भी बहुत सारे मंदिर हैं। और इसके बाद से हम आ जाते हैं जानकी मंदिर पे, तो यहाँ पे है ए जानकी मंदिर का सारा कुछ है ये, जहाँ जहाँ सीता जी का ये सब जगह था खेलने का, पैदा होने का, उनका महल, उनके पापा का महल और उनका घर, उनका लालन पालन, जहाँ धरती फटी थी वो वाला सीन, मतलब जहाँ से धरती माँ से निकली थी सीता जी वो। और ये है जानकी का महल, मतलब जानकी टेंपल, इसको रेनोवेट करके बनाया गया अच्छे से, लेकिन ये पुराना वाला ही है। और यहाँ पे जहाँ राम जी ने धनुष तोड़ा था, जो धनुष का ऊपर वाला टुकड़ा गिरा था वो है धनुष धाम, जो नीचे नारंगी कलर का त्रिशूल दिख रहा है वहाँ पे। और यहाँ पे आ, सीता जी के पापा सीता जी को खिलाते हुए और उनका शादी सारा कुछ ना एक जहाँ पे जो लोग रियल दर्शन करने जाते हैं वहाँ पे म्यूजिक के साथ और एक्टिविटी के साथ दिखाया जाता है। फ़ोटोज़ में तो ऐसे बस फ़ोटोज़ ही क्लिक करके दिखाई गई है, लेकिन दादी बता रही थी कि जहाँ पे हम लोग गए शादी के टाइम पे ऐसे फेरे हो रहे हैं, म्यूजिक बज रहा है, फिर धरती फट रही है वहाँ पे म्यूजिक बज रहा है और पूरा पूरा महल का है। एंड इसके बाद से आ, कितना अच्छा लग रहा है ना पूरा महल सामने से, कितना खूबसूरत होगा। लाइफ में कभी हमको भी जाने का मौका मिलेगा तो ज़रूर जाएंगे। एंड सुबह में दाल चावल सब्जी रोटी बनाया, खाना पीना खिलाया, फिर कुछ रिकॉर्ड नहीं करी क्योंकि सब लोग सो गए थे। दादी बाबा सोए तो शांति के लिए सब लोग सो गए। फिर फिर शाम के टाइम में ना मैं सब्जी बनाने का प्रिपरेशन कर रही थी, आ, तो मैंने वीडियोज़ रिकॉर्ड किया था बट वो वीडियो डिलीट हो गई। तो सुबह जो कद्दू की सब्ज़ी बनाई थी उसको रिकॉर्ड किया था, तो यहाँ पे डाल रही हूँ। शाम तक वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया था बट पता नहीं कैसे डिलीट हो गया। तो इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye, take care, love you so much.